इंसान के भीतर कुछ अधूरेपन की वजह से जरूरतें उठती हैं, लोग अपने भीतर कुछ पूर्णता महसूस करनी के लिए रिष्टे बनाते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्यूंकि ये जीवन, जीवन का ये अंश अपने आप में एक पूने काई है। वैसे मूल चीज तो यही है, फिर भी रिष्टों की प्रक्रिया जटिल होती है यहां उमीदें होती हैं और उमीदें होती हैं और उमीदें होती हैं बहुत से लोग ऐसी उमीदें बनाते हैं कि इस धर्ती पर कोई भी इंसान इन उमीदों को पूरा न कर सके रिष्टे बनाने की प्रक्रिया में पहले कुछ क्षणों में उमीदें एक जैसी हो सकती हैं लेकिन जीवन के हर कदम के साथ उमीदें अलग-अलग हो सकती हैं क्योंकि लोगों में ये उमीदें बदलती रहती हैं ये एक जैसी नहीं रहती हैं और ऐसा हो भी नहीं सकता है एक इंसान पूरे जीवन एक जैसी उमीदों के साथ वैसा ही रह सकता है दूसरे की उम्मिदें बदलती रहती हैं, क्योंकि उसकी जीवन के अनुभूती और अनुभव बदल रहे हैं। अब रिष्टे बड़ा संघर्ष बन जाते हैं। घर की चार दीवारी में, जितना जगड़ा हो रहा है, उतना धर्ती पर कहीं और नहीं हो रहा है। पस बम नहीं पढ़ रहे हैं, इसलिए आपको सुनाई नहीं पढ़ता है। हो सकता है कि वो एक दूसरे से बात न कर रहे हूं। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि लोगों की उम्मीदें बदल रही हैं और ये एक रफतार से नहीं बदल रही हैं। मूल रूप से हम रिष्टे बनाने क्यों गए? क्योंकि आपको लगा के बिना रिष्टे के, अगर आप जीवन में किसी तरह का रिष्टा नहीं रखते हैं, तो आप डिप्रेस हो जाएंगे। तो मूल रूप से आप रिष्टे बनाते हैं क्योंकि आप खुश रहना चाहते हैं, आप प्रसंद रहना चाहते हैं, या यूँ कहिए, आप किसी और को अपनी खुशी के स्रोत के रूप में इस्तिमाल करने की कोशिश कर रही हैं। अगर आप अपनी प्रकृती से ही खुश हैं, तो अब रिष्टे आपके खुशी को व्यक्त करने का माध्यम बन जाते हैं, खुशी को ढूणने का नहीं। अगर आप खुशी ढूणने के लिए रिष्टे बना रहे हैं, और किसी से खुशी निचोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, और वो इंसान आपसे खुशी निचोड़ने की कोशिश कर रहा है, अब ये कुछ समय बाद दर्दनाक रिष्टा होने वाला है। शुरुवात में ये ठीक हो सकता है, क्योंकि कुछ चीजें पूरी हो रही हैं। लेकिन अगर आप अपने आपसे ही आनंदित बन चुके हैं, और आप इसलिए रिष्टे बना रहे हैं क्योंकि आप अपनी खुशी को व्यक्त करना चाहते हैं, तो कोई भी आपके बारे में शिकायत नहीं करेगा, क्योंकि आप अपने आनंद को व्यक्त करने की प्रक्रिया में हैं, न की दूसरों में आनंद ढूनने की। तो अगर आपका जीवन आपके आनंद की अभिव्यक्ति बन जाए, दूसरों में आनंद ढूनना नहीं, तो रिष्टे अपने आप ही अद्वत होंगे। आप 10 लाख रिष्टे बना सकते हैं और उन्हें अच्छे से निभा सकते हैं। अब दूसरों की उम्मीदों को पूरा करने के सरकस की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अगर आप आनंद की अभिव्यक्ति हैं, तो वैसे भी वो आपके साथ रहना चाहेंगे।